Hi friends, मैं चंदन स्वागत करता हूं आपका सभी ज्ञान sikhte raho यूट्यूब चैनल पे। इस video में मैं आपको बताऊंगा कि ओप्पो के मोबाइल में theme को कैसे बदलें। तो फ्रेंड्स, ये जानने के लिए इस video को शुरू से लास्ट तक देखिएगा और video पसंद आए तो video को लाइक करिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ऐसे ही हमारे नए नए video देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा करके ऑल पर क्लिक करिएगा। तो चलिए video शुरू करते हैं और आपको बता देते हैं कि ओप्पो के मोबाइल में theme को कैसे बदलें। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं अभी मेरे इस ओप्पो के मोबाइल का theme जो है वो डिफ़ॉल्ट वाला theme सेट किया हुआ है, जो पहले मोबाइल में सेट रहता है वही वाला सेट किया हुआ है। तो मैं आपको इस ओप्पो के मोबाइल में theme को बदल करके दिखाऊंगा और बताऊंगा कि ओप्पो के मोबाइल में theme को कैसे बदलते हैं। तो फ्रेंड्स उसके लिए तो सबसे पहले आप अपने ओप्पो के मोबाइल का नेट को ऑन कर लीजिए। मेरा नेट पहले से ही ऑन है और ऑन रहने के बाद आपको अपने मोबाइल में theme स्टोर नाम का ऐप खोज लेना है। तो देखिए मेरे इस ओप्पो के मोबाइल में theme स्टोर ऐप यहाँ पर है, तो आपको theme स्टोर ऐप पर क्लिक करके theme स्टोर ऐप को ओपन कर लेना है। तो जब ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह का आएगा। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारा theme आपको देखने को मिल जाता है, बहुत ही झकास झकास theme आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। आप किसी भी theme पर क्लिक करके आप उसको देख सकते हैं कि सेट करने पर कैसा दिखेगा। अगर जो आपको वो अच्छा लगे तो आप उसको सेट भी कर सकते हैं। जैसे मैं इस theme पर क्लिक करके देखता हूँ कि ये सेट करने पर कैसा दिखेगा। तो मैं इस theme पर क्लिक किया और देख लीजिए अगर जो इस theme को हम सेट करेंगे तो ऐसा दिखेगा सेट करने के बाद। तो उसी तरह से यहाँ आप देख सकते हैं, आपको अगर जो नहीं अच्छा लगे तो आप बैक हो जाइए। जैसे मैं बैक हो गया, अब मैं इस पर क्लिक करके देखता हूँ कि इसको सेट करने पर कैसा दिखेगा। तो देख लीजिए अगर जो इसको मैं सेट करूँगा तो इस तरह का दिखेगा। तो जैसे मान लीजिए मुझे ये वाला अच्छा लग रहा है और इसको मुझे सेट करना है, तो जो भी सेट करना है वो पहले आप ओपन कर लीजिए। जैसे ये ओपन है और ओपन रहेगा तो उसके बाद यहाँ पर नीचे के साइड में आपको यहाँ पर डाउनलोड का बटन दिखेगा, तो आप यहाँ डाउनलोड के बटन पर क्लिक करिए। तो जब डाउनलोड के बटन पर क्लिक करेंगे उसके बाद वो theme डाउनलोड होने लगेगा और कुछ देर में डाउनलोड पूरा हो जाएगा। जैसे देख लीजिए ये theme डाउनलोड हो रहा है और ये कुछ देर में पूरा डाउनलोड हो चुका है। तो देख लीजिए डाउनलोड हो चुका है और डाउनलोड होने के बाद आपको यहाँ पर अप्लाई का ऑप्शन दिखेगा, तो आप यहाँ अप्लाई के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। तो जैसे ही अप्लाई के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे उसके बाद वो theme आपके मोबाइल में अप्लाइंग होने लगेगा और कुछ देर में वो theme आपके मोबाइल में अप्लाई हो जाएगा। जैसे देख सकते हैं अब मेरे ओप्पो के इस मोबाइल में theme जो है वो बदल चुका है, पहले वाला theme जो था वो हट चुका है और दूसरा theme जो मैं अभी सेट किया हूँ वो हो चुका है। तो इस तरह से आप ओप्पो के मोबाइल में theme को बदल सकते हैं। और अगर जो आपको लगता है कि नहीं यार मुझे फिर वही वाला सेट करना है तो कैसे करेंगे, तो बस उसके लिए आप अपने मोबाइल का नेट को ऑन कर लीजिए और फिर आप अपने ओप्पो के मोबाइल में theme स्टोर ऐप पर क्लिक करके theme स्टोर ऐप को ओपन कर लीजिए। और उसके बाद नीचे के साइड कोने में आपको यहाँ मी का ऑप्शन दिखेगा और आदमी का आइकॉन, तो आप यहाँ मी के आइकॉन पर क्लिक करिए और उसके बाद आपको यहाँ माई थीम्स के ऑप्शन पर क्लिक करना है। और उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए जो डिफ़ॉल्ट theme रहता है पहले से मोबाइल में वो वाला यहाँ पर आपको दिख जाएगा। देख लीजिए यहाँ पर है डिफ़ॉल्ट theme, तो आपको यहाँ इस पर क्लिक करना है और उसके बाद आप यहाँ अप्लाई पर क्लिक करिए और उसके बाद पहले वाला जो डिफ़ॉल्ट सेट था वही वाला अप्लाई हो जाएगा। जैसे देख लीजिए अब मेरा पहले वाला theme जो था डिफ़ॉल्ट theme जो पहले से मोबाइल में सेट रहता है वही वाला सेट हो चुका है। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप अपने ओप्पो के मोबाइल में theme को बदल सकते हैं। और अगर जो आपको नहीं अच्छा लग रहा है पहले वाला ही सेट करना है तो जिस तरह से मैं बताया उस तरह से आप पहले वाला डिफ़ॉल्ट theme भी सेट कर सकते हैं। तो फिर मिलेंगे न्यू video में, तब तक के लिए बाय।